नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। सुशांत सिंह राजपूत केस से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। इस वीडियो को पूरा देखना एंड तक। यूं तो सुशांत सिंह राजपूत केस में कई नेता आए, कई लोगों ने अपना फायदा उठाया, चुनाव का फायदा उठाया, लेकिन एक ऐसा नेता है जो अभी तक सुशांत सिंह राजपूत केस के बारे में बोल रहा है। एक ऐसा नेता जो डंके की चोट पर सीना ठोक कर यह कह रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई थी। जी हां, और वो नेता है नारायण राणे। नारायण राणे वो शख्स है जो पहले से बोलते आए हैं कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है, दिशा सालियान को बिल्डिंग से धक्का देके गिराया गया था। और ये बात बिल्कुल सच है, ये बात हम प्रूफ कर चुके हैं अपनी वीडियोस के थ्रू, पूरा एविडेंस दिखा चुके हैं लॉजिकली, साइंटिफिकली। अब जो हाल ही में उनका बयान आया है वो काफी चौंकाने वाला है। मंगलवार को एक रिपोर्टर को दिए गए बयान में नारायण राणे ने यह बोला कि मैं एक बार फिर बोलना चाहता हूं कि दिशा सालियान को बिल्डिंग से धक्का देके गिराया गया था और सुशांत सिंह राजपूत की हत्या की गई थी। ये पूरे का पूरे एविडेंस मैं दे चुका हूं सीबीआई को, लेकिन अभी तक सीबीआई ने अरेस्ट नहीं किया है क्योंकि वो एक चीफ मिनिस्टर का बेटा है, इसलिए उसको कोई अरेस्ट नहीं कर रहा है। आप समझ रहे हो कि मेरा इशारा किस तरफ है। उन्होंने ये भी बोला कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या उनके बाथरूम में करी गई थी। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि ये स्टेटमेंट का वजन इतना ज्यादा क्यों है, क्योंकि ये बात बोली गई है महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके नारायण राणे द्वारा। जी हां, और नारायण राणे इस वक्त भारत सरकार के यूनियन मिनिस्टर भी है। तो जब एक इतने बड़े ओहदे पर बैठा हुआ शख्स ये बात बोल रहा है डंके की चोट पर सीना ठोक कर मीडिया के सामने कि चीफ मिनिस्टर का बेटा भी इन्वॉल्व है और सुशांत सिंह राजपूत की हत्या करी गई है, दिशा सालियान को गिराया गया है, वो गिरी नहीं है, उनको गिराया गया है, और दिशा सालियान के साथ दुष्कर्म किया गया, उसके बाद उनको गिराया गया। और जब ये बात पता लगी सुशांत सिंह राजपूत को, तो सुशांत सिंह राजपूत सहम गए और उन्होंने ये डिसीजन लिया कि अब वो सबका कच्चा चिट्ठा सामने लेके आएंगे, लेकिन इससे पहले उनको रास्ते से हटा दिया गया। अब जो ये बात बोली गई है नारायण राणे द्वारा कि बाथरूम में उनकी हत्या करी गई थी, तभी मुझे एक बात क्लिक हुई। 27 अगस्त 2020 को एक आर्टिकल छपा था जी न्यूज में, जिसमें यह बात कही गई थी कि according to police according to police Sushant Singh Rajput की आत्महत्या एक बाथरोब बेल्ट से हुई थी। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये पुलिस का बयान है, क्योंकि पुलिस तो आपको पता ही है सबूत किस तरीके से लेके जा रही थी। जहां पर सबूत को प्रॉपर एक टक करके जाया जाता है, सुरक्षित किया जाता है, वहां पुलिस ने क्या किया, पन्नी में, लिटरली एक पन्नी में सबूत को इकट्ठा करके लेके जा रही थी। इतनी बड़ी केयरलेसनेस, पूरे सिनेरियो को, पूरे क्राइम सीन को व्हाइट वॉश कर दिया गया ताकि कोई भी सबूत छूट ना जाए।
खैर, जो बाथरूम बेल्ट की बात सामने आ रही है, अब बाथरूम बेल्ट दिखने में कुछ ऐसी होती है और जो हमने लिगेचर मार्क्स देखे थे सुशांत सिंह राजपूत की गर्दन पे, वो कहीं ना कहीं इससे सिमिलर हो सकते हैं। ये तो आपको पता है कि जो मार्क्स हैं वो किसी के दम घोटने से हो रखे हैं और जिस तरीके से वो निशान किसी किसी पर्टिकुलर जगह पे बहुत ज्यादा गाढ़े थे, इसका मतलब बहुत प्रिसाइज तरीके से प्रेशर डाला गया गर्दन पर। तो ये दोनों बातों का आपस में कुछ ना कुछ कनेक्शन हो सकता है, क्योंकि जो बात कही थी कि बाथरूम बेल्ट का इस्तेमाल हुआ था और अब जो नारायण राणे ने बोला है कि बाथरूम में उनकी हत्या करी गई थी, तो इसका क्या लिंक हो सकता है वो मुझे आप बताओ comment करके, क्योंकि ये सारे के सारे चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई है। अब ये बात तो हम सबको पता है कि सुशांत सिंह राजपूत को जिस कमरे में उनकी बॉडी मिली थी उस कमरे में उनको मारा नहीं गया था, उनको किसी और कमरे में या किसी बाथरूम में मारा गया है। उसके बाद उनकी बॉडी को वहां पे रखा गया यह दिखाने के लिए कि ये एक आत्महत्या है। बट वो कहते हैं ना, बड़े से बड़ा गुनहगार कहीं ना कहीं अपना सबूत छोड़ जाता है, और सबूत इतना बड़ा छूट गया कि जो बेड था और जो सीलिंग था उसकी ऊंचाई 6 फीट थी और सुशांत सिंह राजपूत की ऊंचाई 6 फुट 04 इंच है। यानी कि सुशांत की हाइट और सीलिंग की हाइट लगभग सेम थी, उसके ऊपर से सीलिंग के ऊपर पंखा लगा हुआ था। तो ये कैसे साइंटिफिकली और लॉजिकली पॉसिबल है कि सुशांत सिंह राजपूत अपनी हाइट के बराबर लेंथ में या उससे भी कम में आत्महत्या कर सकते हैं? तो ये सबसे बड़ा लॉजिक तो इधर ही फेल हो गया। तो इसी वजह से ये बात इतनी गंभीर हो जाती है कि बाथरूम में क्या सुशांत सिंह राजपूत की हत्या करी गई थी, क्योंकि ये बात तो तय है कि 13 जून की रात को ही सुशांत सिंह राजपूत की हत्या कर दी गई थी और 13 जून की रात से 14 जून की सुबह तक पूरा एक ढोंग रचाया गया, एक सीन रचाया गया कि ऐसा बोलना है तुम्हें, ऐसा बोलना, तुम्हारी स्टेटमेंट ये होने वाली है। तो पूरा का पूरा हर किसी को अपना अपना रोल प्ले करने को कह दिया गया। उसमें हर कोई इन्वॉल्व था, चाहे वो घर के अंदर के लोग हो चाहे वो घर के बाहर के लोग हो। देखिए, नारायण राणे, उनके सुपुत्र नीलेश राणे और नितेश राणे, ये तीनों के तीनों लोग बोल रहे हैं डंके की चोट पर कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है और हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि कोई तो बोल रहा है। अभी फिलहाल कोई भी ऐसा पॉलिटिशियन नहीं है जो ये बोल रहा हो। सब लोग बीच में आए थे चुनाव के लिए, चुनाव खत्म हो गया, सब लोग चले गए, लेकिन अभी भी ये शख्स है जो बोल रहे हैं। तो हमें सपोर्ट करना चाहिए और हमें इस बात का ध्यान देना चाहिए कि हमें भी बोलना है, कोई बोल रहा है तो हमें भी बोलना है, ताकि फिर से लोगों के अंदर वो आग उठे कि अभी इंसाफ दिलाना बाकी है। आपको बता दूं कि नारायण राणे को गिरफ्तार किया गया था। जी हां, जब नारायण राणे ने बात बोली थी सीएम उद्धव ठाकरे के अगेंस्ट, तो नारायण राणे को गिरफ्तार कर दिया गया। सोचिए, महाराष्ट्र के एक्स चीफ मिनिस्टर को गिरफ्तार कर लिया गया। तो आप देख रहे हो कि पावर का किस तरीके से मिसयूज किया जा रहा है।
यही नहीं, और भी जो बहुत सारे लोग हैं, चाहे वो यूट्यूबर्स हो, चाहे वो कोई पॉलिटिशियन हो, चाहे वो कोई वर्कर हो, जो भी सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ की मांग उठाता है, जो भी सच को बताता है, जो भी सरकार के अगेंस्ट बात बोलता है और सही बात बोलता है, उसको अरेस्ट कर लिया जाता है, उसके खिलाफ साजिश रची जाती है। आप देख रहे हो फिलहाल हो क्या रहा है। तो ये सब कुछ हुआ है 14 जून 2020 के बाद, क्योंकि सब सच्चाई सामने आ गई लोगों के, सारा का सारा पर्दाफाश हो गया। अब मुझे ये बात समझ में नहीं आती, जब नारायण राणे ने खुद सीबीआई को सारे के सारे प्रूफ दे दिए हैं, उनके बेटे ने प्रूफ दे दिए हैं, तो सीबीआई एक्शन लेने से क्यों डर रही है? क्यों सीबीआई कोई एक्शन नहीं ले रही है? आपको बता दूं मैं कि सीबीआई सीधे रिपोर्ट करती है पीएमओ को, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को। तो जब सरकार आपकी है, जब आपके नेता खुद बोल रहे हैं कि जी ये मर्डर है, जब आपके नेता बोल रहे हैं कि इसमें चीफ मिनिस्टर के बेटे का भी हाथ है, तो क्यों सरकार हो चाहे एजेंसी हो वो क्यों पीछे हट रही है? या तो वो कुछ बड़ा प्लान करने की सोच रही है, या तो कातिल इतने बड़े हैं कि उनको घेरने में, उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा करने में टाइम लग रहा है, या फिर एजेंसी डरी हुई है। इन तीनों में से कोई एक ही बात हो सकती है और कोई बात तो नहीं हो सकती, क्योंकि जब आपको सब प्रूफ दे रहे हैं, सब लोगों ने आपको प्रूफ दे दिए हैं, हमने दे दिए अपने वीडियो के माध्यम से, बड़े-बड़े नेता लोगों ने प्रूफ दे दिए, पूरे देश की जनता को पता है, विदेश की जनता को पता है, हर किसी को पता है, इनफैक्ट सीबीआई को खुद पता है, फिर भी सीबीआई देरी कर रही है, पता नहीं किस चीज का इंतजार कर रही है। ये बात समझ के परे है। अब मैं कोशिश करूंगा कि जो भी मुझे अपडेट मिले वो मैं आप तक पहुंचाऊं और एक बार फिर से मैं लोगों को समझाऊं कि आखिर क्या हुआ था, कैसे हुआ था, किसने किया था, कब हुआ था। वो सारी बातें आप लोगों को याद दिलाना जरूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ लोग हैं जो ठंडे पड़ चुके हैं, कहीं ना कहीं लोगों को लग रहा है कि ये केस एक ठंडे बस्ते में जा चुका है। लेकिन हमें ये याद रखना है कि हम इस लड़ाई में क्यों कूदे थे, हम क्यों आए थे, ठंडे पड़ने के लिए, चुप रहने के लिए, या फिर इंसाफ दिलाने के लिए। हम इंसाफ दिलाने के लिए आए थे। आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं, आप लोगों को याद करो क्यों हम लोगों ने अपना टाइम सब कुछ निकाल के इसमें लगे रहे, क्यों हम प्रोटेस्ट करने गए, हम लोगों ने आवाज उठाई, क्यों हमारी आवाज सुनकर सीबीआई को आना पड़ा, क्यों हमारी आवाज सुनकर ईडी और एनसीबी को आना पड़ा, क्यों अब बॉलीवुड हमसे कतरा रहा है, हमसे घबरा रहा है, क्यों ये बड़े-बड़े माफिया डर रहे हैं, सहम रहे हैं, क्यों नेता लोगों को अपनी कुर्सी जाने का डर सता रहा है, क्योंकि आप लोगों ने आवाज उठाई तो एक बार फिर से आवाज उठाओ ना, क्यों शांत बैठे हो, फिर से वो रूप दिखाओ ना। मेरा काम था आप तक इस बात को पहुंचाना, अब आपका काम है इस वीडियो को आगे तक पहुंचाना। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता लगे कि अभी भी केस चल रहा है, सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है और इंसाफ दिलाना भी बाकी है। तब तक के लिए धन्यवाद। Justice for Sushant Singh Rajput.